Hello students, I am going to teach you the second part of the third lesson, the black aeroplane. Black aeroplane जो कि तीसरे लेसन का सेकंड पार्ट है। First part is the story of a young seagull. पहले पार्ट में हमने पढ़ा सीगल की कहानी कि how he was afraid to take his first flight, कि कैसे वो अपनी पहली फ्लाइट लेने से उड़ रहा था। These are the two stories of flying. ये उड़ने की दो कहानियाँ हैं। पहली कहानी story of the young seagull and second is the story of black aeroplane. Black aeroplane ये दूसरी कहानी है। ओके, सो black aeroplane है, इसमें एक पायलट की कहानी है। The story of a pilot, how he was confused in a storm, कि कैसे वो स्टॉर्म में कंफ्यूज हो गया था, and how he was get out of the storm, कैसे वो तूफान से बाहर आया, and who helped him to get out of the storm, तूफान से बाहर आने में किसने उसकी हेल्प की। So we will answer, find out the answers of these stories. इस स्टोरीज का हम आंसर फाइंड करेंगे। Okay, so let's start. This is really very interesting story, so we will start to read it. The soon the moon was coming up in the east behind me. The moon was coming up, चंद्रमा था वो ऊपर आ रहा था। ये पायलट खुद बोल रहा है, यहाँ पर नरेटर है, वो एरोप्लेन का पायलट है। The moon was coming up in the east, चंद्रमा है वो पूर्व दिशा में ऊपर आ रहा था। बिहाइंड मी मेरे पीछे। The stars were shining in the clear sky, जो तारे थे वो शाइनिंग कर रहे थे, चमक रहे थे क्लियर स्काई में, साफ आकाश में। अबोव मी मेरे ऊपर। There wasn't a cloud in the sky, आकाश में एक भी बादल नहीं था। I was happy to be alone high up above the sleeping countryside. I was happy, मैं प्रसन्न था, टू बी अलोन अकेला होकर, high up above, high up में से काफ़ी ऊपर, above the sleeping countryside, सो रहा जो कंट्री साइड था, सो रहा जो देहात था, उसके ऊपर उड़ते हुए मैं बड़ा प्रसन्न था, उड़ रहा था। कोई बादल वगैरह नहीं थे, बिल्कुल शांत अकेले आकाश में मैं उड़ रहा था। I was flying my old Dakota aeroplane over France back to England. I was flying, मैं उड़ रहा था, मैं उड़ा रहा था, माई ओल्ड डेकोटा एरोप्लेन, मेरी जो पुरानी डेकोटा एरोप्लेन थी उसको मैं उड़ा रहा था, और फ्रांस, फ्रांस के ऊपर से बैक टू इंग्लैंड, वापस इंग्लैंड जाने के लिए, वापस इंग्लैंड जाने के लिए मैं फ्रांस के ऊपर से एरोप्लेन उड़ा रहा था। I was dreaming, I was dreaming, और मेरे दिमाग में विचार चल रहे, ड्रीमिंग यहाँ रात का विचार नहीं है, वो कह रहे हैं मुझे ड्रीम हो रहा था, मेरे दिमाग में विचार चल रहे थे ऑफ माई हॉलीडे, मेरी छुट्टी के, मेरी हॉलीडे की जो सपना है वो चल रहा था कि मैं मेरी छुट्टी को क्या करूँगा। लुकिंग फॉरवर्ड, और लुकिंग फॉरवर्ड कर रहा था मैं, आशा कर रहा था to being with my family, मेरे परिवार के साथ होने की मैं आशा कर रहा था। To being my with my family. देखो लुकिंग फॉरवर्ड के बाद हमेशा फर्स्ट फॉर्म में I N G आता है, तो looking forward to being with my family, मेरे परिवार के साथ होने की मैं आशा कर रहा था, मेरी छुट्टियों को मनाने की मैं विचार कर रहा था, ऐसे विचार मेरे दिमाग में आ रहे थे। I looked, मैंने देखा, एट माई वॉच, मेरी घड़ी पर, one thirty in the morning, सुबह के एक तीस हुए थे, सुबह के डेढ़ बजे थे, रात के डेढ़ बजे थे। I should call Paris control soon, I should call, मुझे कॉल करना चाहिए पेरिस कंट्रोल को शीघ्र ही, शीघ्र ही पेरिस कंट्रोल को कॉल करना चाहिए। I thought, मैंने सोचा, मैंने सोचा पेरिस कंट्रोल कॉल करना चाहिए, मुझे बताना चाहिए, इन्फॉर्म देनी चाहिए भी मैं यहाँ उड़ रहा हूँ यहाँ से। As I look down past, जैसे ही मैंने लुक डाउन पास्ट पीछे देखा मुड़ के, the nose of the aeroplane, aeroplane की नोज के पास से मैंने देखा पीछे मुड़ के। आई सा, मैंने देखा, the lights of a big city, बड़े शहर की लाइट्स यानी पेरिस की जो लाइट थी वो मैंने देखा। इन फ्रंट ऑफ मी, मेरे सामने, मेरे सामने पेरिस की लाइटों को मैंने देखा और मैंने सोचा जो पेरिस कंट्रोल रूम है उस पर मुझे कॉल करना चाहिए, मुझे इन्फॉर्म करना चाहिए कि मैं यहाँ से उड़ रहा हूँ। I switched on the radio, मैंने रेडियो को स्विच ऑन किया, एंड सेड, और कहा, रेडियो को स्विच ऑन करते हुए मैंने कहा, I switched on the radio, मैंने रेडियो स्विच ऑन किया, एंड सेड, और कहा, क्या कहा, Paris control Dakota D S zero eight eight here, Paris control Dakota D S zero eight eight here, can you hear me, क्या तुम मुझे सुन रहे हो। I am on my way to England, मैं मेरे इंग्लैंड जाने वाले रास्ते पर हूँ। और यहाँ ऊपर से इंग्लैंड जा रहा हूँ मैं। तो इस प्रकार उसने पेरिस कंट्रोल को इन्फॉर्म किया कि ऊपर आपके ऊपर से जहाज उड़ रहा है, वो पेरिस मैं इंग्लैंड जाने वाला हूँ। तो इसने रेडियो ऑन करते हुए इन्फॉर्म किया। The voice from the radio answered me immediately. D the voice from the radio, radio से जो आवाज़ आई उसने मुझे आंसर दिया तुरंत ही, तुरंत ही क्या उत्तर दिया, D S zero eight eight, G D S zero eight eight, I can hear you, I can hear you, मैं तुम्हें सुन सकता हूँ, मैं तुम्हें सुन रहा हूँ। You ought to turn, तुम्हें मुड़ना चाहिए, ट्वेल्व डिग्री, बारह डिग्री वेस्ट नाउ, अब पूर्व पश्चिम की तरफ, हमें अब तुम्हें ट्वेल्व डिग्री पश्चिम की तरफ मुड़ना चाहिए, D S zero eight eight over over. और उसे पूरी हुई बात।
ये उसने इन्फॉर्म किया भाई तुम्हें साढ़े बारह डिग्री वेस्ट की तरफ मुड़ना चाहिए। I checked the map, मैंने मैप चेक किया, एंड द कंपास, और कंपास को चेक किया। कंपास होता है दिशा सूचक यंत्र जो दिशा बताता है, कंपास को चेक किया। And switched over the over to my second and last fuel tank, मैंने मेरे मैप चेक किया और कंपास को चेक किया। स्विच्ड ओवर, स्विच ओवर किया, मेरा सेकेंड और लास्ट फ्यूल टैंक था उसको मैंने चालू कर दिया, फ्यूल टैंक को। And turn the Dakota twelve degree west, और मैंने टर्न कर दिया, मोड़ दिया डेकोटा ट्वेल्व को, मेरा जो एरोप्लेन था डेकोटा ट्वेल्व उसको डेकोटा को मोड़ दिया ट्वेल्व डिग्री वेस्ट, बारह डिग्री वेस्ट की तरफ, टुवर्ड्स इंग्लैंड, इंग्लैंड की तरफ, इंग्लैंड की तरफ बारह डिग्री मैंने मोड़ दिया कहे अनुसार। I shall be in time for breakfast, I shall be in time, मैं समय पर पहुंचूंगा ब्रेकफास्ट के, नाश्ते के, नाश्ते के टाइम पर मैं पहुंच जाऊंगा। I thought, मैंने सोचा। A good big English breakfast, एक अच्छा बड़ा इंग्लिश ब्रेकफास्ट, इंग्लिश नाश्ता। एवरीथिंग वॉज गोइंग वेल, सब कुछ ठीक हो रहा था, सब कुछ गोइंग वेल, बढ़िया होता जा रहा था। It was an easy flight, ये बिल्कुल इजी फ्लाइट थी, कोई शोर शराबा और कुछ नहीं था, बिल्कुल शांत आकाश में मैं उड़ रहा था। Paris was about 150 kilometre behind me, Paris अब है वो 150 किलोमीटर पीछे रह गया। The Paris was about 150 kilometre behind, kilometres behind me, Paris है वो 150 किलोमीटर मेरे पीछे रह गया। When I saw the clouds, जब मैंने बादलों को देखा, बादलों को देखा तो पेरिस 150 किलोमीटर पीछे रह गया था। स्टॉर्म क्लाउड्स, तूफानी बादल, पेरिस 150 किलोमीटर पीछे रह गया था जब मैंने बादलों को देखा, तूफानी बादलों को देखा। दे वर ह्यूज, वे विशाल थे। They looked like black mountains, they looked, वे दिखे, लाइक ब्लैक माउंटेन्स, काले पर्वतों की तरह, काले पर्वतों की तरह वो मेरे को दिखे। Standing in front of me, मेरे सामने खड़े हुए, अक्रॉस द स्काई, पूरे आकाश में, पूरे आकाश में मेरे सामने खड़े हुए काले पर्वतों की तरह वो बादल दिखे। I knew, मैं जानता था, I could not fly up, कि मैं उड़ नहीं सकता, उड़ा नहीं सकता, एंड ओवर देम, और उनके ऊपर से निकल नहीं सकता, मैं उनको उड़ा नहीं सकता, मैं एरोप्लेन उड़ा नहीं सकता और उनके ऊपर से निकले नहीं सकता। I did not have, I did not have enough fuel, और मेरे पास पर्याप्त फ्यूल भी नहीं था। टू फ्लाई अराउंड देम, उनके घूम के उड़ने का, टू द नॉर्थ और साउथ, उत्तर और दक्षिण की तरफ, उत्तर और दक्षिण की तरफ घूमकर जाने का मेरे पास पूरा फ्यूल भी नहीं था। I ought to go back, मुझे वापस जाना चाहिए, टू पेरिस, पेरिस, मुझे वापस पेरिस जाना चाहिए। I thought, मैंने सोचा, मैंने सोचा वापस मुझे पेरिस जाना चाहिए। But I wanted to get home, I ought to go back to Paris, मुझे वापस पेरिस जाना चाहिए, ये मैंने सोचा।
मैंने मुड़ने के बारे में सोचा कि ये यहाँ से टर्न होके नॉर्थ या साउथ की तरफ टर्न और घूम के निकलूँ, लेकिन मेरे पास पर्याप्त फ्यूल नहीं था। मुझे वापस पेरिस जाना चाहिए मैंने सोचा। But I wanted to get home, कि तो मैं घर जाना चाहता था, वापस पेरिस नहीं घर जाना चाहता था। I wanted that breakfast, मैं उस ब्रेकफास्ट को लेना चाहता था, आगे जाना चाहता था, पेरिस की तरफ नहीं मुड़ सकता था। I shall take the risk, मैं रिस्क उठाऊंगा, मैं जोखिम उठाऊंगा। I thought, मैंने सोचा, मैंने सोचा मैं जोखिम उठाऊंगा। And flew that old Dakota straight into the storm, और फ्लू और उड़ा दिया, that old Dakota, उस पुराने डेकोटा को मैंने सीधे तूफान के बीच में उड़ा दिया, ठूंस दिया। इनसाइड द क्लाउड से, बादलों के अंदर। Everything was suddenly black, everything was suddenly black, हर चीज़ काली हो गई। Everything was suddenly black, हर चीज़ काली हो गई। It was impossible, ये असंभव था, टू सी एनीथिंग, कुछ भी देखना। It was impossible to see anything, कुछ भी देखना असंभव था। आउटसाइड द aeroplane, aeroplane के बाहर कुछ भी देखना असंभव था। The old aeroplane jumped and twisted, the aero old aeroplane jumped and twisted, जो पुराना एरोप्लेन मेरे पास था उसने जंप किया, ट्विस्टेड और मुड़ा, इन the air, हवा में, हवा में वो चक्कर लगाता रहा। I looked at the compass, मैंने कंपास पर देखा, दिशा सूचक यंत्र पर देखा। I couldn't believe, मैंने विश्वास भी नहीं किया। दिशा सूचक यंत्र पर देखा तो मैंने विश्वास भी नहीं किया। My eyes, मेरी आंखों पर, मेरी आंखों पर विश्वास नहीं कर सका। The compass was turning round and round and round, कि जो दिशा सूचक यंत्र था, जो कंपास था, वो turning round and round and round, वो गोल गोल चक्कर लगा रहा था, घूम रहा था। It was dead, it was, it was dead, ये खत्म हो गया, मृत हो गया था, यानी वो दिशा बनानी बतानी बंद कर दी उसने। It wouldn't work, ये कार्य नहीं करेगा। It wouldn't work, ये कार्य नहीं कर रहा था। The other instruments were suddenly dead, और अन्य जो इंस्ट्रूमेंट्स थे वो अचानक डेड हो गए। अन्य इंस्ट्रूमेंट भी, टू में से भी, अन्य इंस्ट्रूमेंट भी डेड हो गए थे। I tried the radio, मैंने रेडियो की कोशिश की, रेडियो पर बोलने की कोशिश की। Paris control, Paris control, can you hear me, Paris control, Paris control, can you hear me. There was no answer, कोई उत्तर नहीं था। The radio was dead too, radio भी डेड हो गया। I had no radio, मेरे पास कोई रेडियो नहीं था। नो कंपास, मेरे पास कोई कंपास नहीं था। I couldn't सी, मैं देख नहीं सकता था। वेयर I was, कि मैं कहाँ था। I was lost in the storm, मैं तूफान में खो गया। Then in the black cloud से, और फिर उस ब्लैक क्लाउड्स में, काले बादलों में, क्वाइट नियर मी, बिल्कुल मेरे पास, मेरे बिल्कुल नज़दीक काले बादलों में, आई सा, मैंने देखा, अनदर एरोप्लेन, दूसरा aeroplane, and it had no lights, और उसकी कोई लाइटें नहीं थी, ऑन इट्स विंग्स, इसकी पंखों पर, इसके पंखों पर कोई लाइटें नहीं थी। बट I could see, किंतु मैं देख सकता था, it flying, इसे उड़ते हुए, नेक्स्ट टू मी, मेरे पास, थ्रू the storm, तूफान में, तूफान में से मैं इसे उड़ते हुए देख सकता था। I could see the pilot's face, मैं देख सकता था पायलट्स फेस, पायलट के चेहरे को। I could see the pilot's face, pilot के चेहरे को मैं देख सकता था। टर्न टुवर्ड मी, जो मेरी तरफ मुड़ा हुआ था। I was glad, मैं प्रसन्न हुआ। I was very glad, मैं बहुत प्रसन्न हुआ, टू सी अनदर पर्सन, दूसरे व्यक्ति को देखकर। He lifted one hand and waved, उसने लिफ्टेड वन हैंड, एक हाथ उठाया, एंड वेव्ड, और हिलाया, उसने मेरी तरफ वेव किया, हाथ को हिलाया। फॉलो मी, मेरा पीछा करो। He was saying, वह कह रहा था, फॉलो मी, वह मुझे कह रहा था फॉलो मी, फॉलो मी, मेरा पीछा करो, मेरे पीछे पीछे आते रहो। He knows, वह जानता था, that I am lost, वह जानता था कि मैं लॉस्ट हो गया, मुझे पता ही नहीं चल रहा था कौन सी दिशा में मैं उड़ रहा हूँ, मैं किस तरफ जा रहा हूँ, तो लेकिन वो जानता था कि मैं लॉस्ट हो गया हूँ, इसलिए वो मुझे कह रहा था मेरे पीछे पीछे जाओ। I thought, मैंने सोचा, he is trying to help me, वह मुझे हेल्प करने की कोशिश कर रहा है। He is trying, वह कोशिश कर रहा है, टू हेल्प मी, मेरी हेल्प करने की। He turned his aeroplane slowly to the north, he turned his aeroplane, उसने अपना एरोप्लेन टर्न किया, स्लोली, धीरे धीरे, टू द नॉर्थ, उत्तर की तरफ। In front of my Dakota, मेरे डेकोटा के सामने उत्तर की तरफ उसने मोड़ा। सो that, ताकि, आई को I it would be easier, ताकि ये आसान हो, फॉर मी, मेरे लिए, टू फॉलो हिम, उसका पीछा करना। उसने धीरे धीरे अपने एरोप्लेन को नॉर्थ की तरफ टर्न कर लिया, मेरे आगे एकदम, ताकि मैं, मेरे लिए आसान हो जाए उसका फॉलो करना। I was very happy to go behind, I was very happy to go behind, मैं बहुत प्रसन्न था go behind the strange aeroplane, अजीब एरोप्लेन के पीछे जाकर मैं बड़ा प्रसन्न था। लाइक एन ओबीडियंट चाइल्ड, एक आज्ञाकारी बच्चे की तरह, ओबीडियंट चाइल्ड की तरह एक अजीब एरोप्लेन के पीछे चलते हुए मैं बड़ा प्रसन्न था, मुझे खुशी हुई कि वह रास्ता मिल गया। आफ्टर हाफ एन आवर, आधे घंटे बाद, the strange black aeroplane was still there, आधे घंटे बाद जो अजीब black aeroplane था वो अभी भी था, इन फ्रंट ऑफ मी, मेरे सामने, इन द क्लाउड्स, बादलों में। आधे घंटे बाद तक भी वो एरोप्लेन मेरे सामने था और उड़ रहा था। नाउ, और अब, नाउ अब there was only enough fuel in the old Dakota last tank. अब there was only enough fuel, केवल पर्याप्त फ्यूल था in the old Dakota's last tank, पुराने डेकोटा के अंतिम टैंक में पर्याप्त फ्यूल था टू फ्लाई उड़ने के लिए फॉर फाइव और टेन मिनट्स मोर, केवल पाँच और दस मिनट। अब उस ओल्ड डेकोटा टैंक में, पुराने ओल्ड डेकोटा टैंक में इतना फ्यूल था, इतना ईंधन था कि मैं पाँच और दस मिनट और उड़ सकता था। I was starting to feel frightened again. I was starting मैं शुरू हो गया टू फील फ्राइटेंड डरा हुआ अगेन दोबारा दोबारा मैं डरने लगा। बट then किंतु फिर he started to go down, किंतु फिर वो स्टार्टेड टू गो डाउन नीचे जाने लगा। एंड I followed और मैंने फॉलो किया थ्रू the storm तूफान से, तूफान में से उसको फॉलो मैंने किया। सडनली अचानक I came out of the clouds मैं बादलों से बाहर आया एंड सा और देखा two long straight lines of lights, मैंने देखा दो लंबी सीधी लाइनें ऑफ लाइट्स प्रकाश की इन फ्रंट ऑफ मी मेरे सामने, मेरे सामने लाइटों की दो सीधी लाइनें मैंने देखी। इट वॉज ए रनवे और ये रनवे था, मैंने देखा कि रनवे था, एन एयरपोर्ट और एयरपोर्ट था। I was safe मैं सेफ था। आई टर्नड मैं मुड़ा to look for my friend मेरे फ्रेंड को देखने के लिए इन द black aeroplane काले एरोप्लेन में फ्रेंड को देखने के लिए मुड़ा। But the sky was empty empty किंतु आकाश खाली था। देयर वॉज नथिंग देयर वहाँ कुछ भी नहीं था। The black aeroplane was gone black aeroplane चला गया था। I could not see it anywhere I could not see मैं देख नहीं इसका एनीवेयर कहीं भी इसको। आई लैंडेड आई लैंडेड मैं लैंडेड हुआ ज़मीन पर मैंने पैर रखे लैंडेड हुआ। Was not sorry to to walk away from old Dakota और मैं बहुत सॉरी फील कर रहा था। वॉज नॉट सॉरी सॉरी नहीं था, दुखी नहीं था। देखो आई लैंडेड मैंने लैंडेड किया। Was not sorry to walk away from the old Dakota near the control tower. Sorry landed हुआ और was not sorry to walk away चलने के लिए मैं सॉरी नहीं था। फ्रॉम द ओल्ड डेकोटा पुराने डेकोटा से दूर जाने के लिए मैं इतना सॉरी फील नहीं कर रहा था, दुखी नहीं था। Near the control tower control tower के पास, यानी मैं कंट्रोल टावर के पास से गया। I went में गया एंड आस्कड ए वुमन और महिला से पूछा in the control centre control centre में महिला से पूछा वेयर आई वॉज कि मैं कहाँ था and who the other pilot was कि दूसरा पायलट कौन था। I wanted to से मैं कहना चाहता था थैंक यू उसको मैं थैंक यू कहना चाहता था कि दूसरा पायलट कौन था, मैं कहाँ किस जगह पर था, ये मैंने कंट्रोल सेंटर पर जाके पूछा।
She looked at me, उसने मुझ पर देखा, वेरी स्ट्रेंजली, बड़े स्ट्रेंजली मेरे ऊपर देखा, एंड then laughed, और फिर वो हंसी। अनदर एरोप्लेन, फिर हंसते उसने कहा दूसरा aeroplane, another aeroplane up there, वहाँ, इन this storm, इस तूफान में दूसरा एरोप्लेन। नो अदर एरोप्लेन्स, कोई दूसरा एरोप्लेन नहीं था। No other aeroplane were flying tonight, आज कोई दूसरा हवाई जहाज नहीं उड़ रहा था। Yours was the only one, तुम्हारे वाला केवल एक जहाज था। I could see on the radar, जो मैं रडार पर देख सकती थी, रडार पर मैं देख सकती थी कि तुम्हारे वाला जहाज ही उड़ रहा था, कोई दूसरा एरोप्लेन आज नहीं उड़ रहा था। सो हु हेल्प्ड मी, इसलिए किसने मेरी हेल्प की, टू अराइव देयर, वहाँ आने के लिए, सेफली, सुरक्षित रूप से, सुरक्षित रूप से वहाँ आने के लिए मेरी किसने हेल्प की, विदाउट ए कंपास और रेडियो, बिना कोई कंपास के, बिना कोई रेडियो के वहाँ आने में किसने मदद की। Without any more fuel in the my tanks, मेरे टैंक्स में बिना कोई फ्यूल के यहाँ आने में किसने मदद की। Who was the pilot, pilot कौन था, on the strange black aeroplane, उस स्ट्रेंज black aeroplane में पायलट कौन था। Flying इन the storm, तूफान में उड़ रहा था, विदाउट लाइट्स, बिना लाइटों के तूफान में उड़ रहा जो एरोप्लेन था उसमें वो पायलट कौन था जिसने मेरी मदद की। So who was that, he didn't know, वह नहीं जानता था। So this is the second story of the tenth class third lesson. Third lesson की दूसरी कहानी है। It is really interesting, read it again. Okay, thank you so much for watching.